घर का कानून घर की सरकार समझने वाले baba ramdev जब पत्रकार उन्हें उनके पुराने बयान याद दिलाया करते थे तो धमकियां दिया करते थे, कहते थे मेरा क्या कर लोगे। डॉक्टरों का लगातार मजाक उड़ाते थे, एलोपैथी को बदनाम करते थे। वही baba ramdev आज फिर Supreme court के आगे हाथ जोड़कर खड़े थे। जी हां, Supreme court में आज फिर patanjali के विज्ञापन मामले में Ramdev के माफीनामे पर फटकार लगाई है। जी हां, Supreme court में आज फिर patanjali के विज्ञापन मामले में Ramdev के माफीनामे पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान baba ramdev और आचार्य बालकृष्ण भी Supreme court में मौजूद रहे। Ramdev और आचार्य बालकृष्ण ने व्यक्तिगत तौर पर Supreme court से माफी मांगी, लेकिन Supreme court ने बाबा को फटकार भी लगाई और माफी भी स्वीकार नहीं की। नमस्कार दोस्तों, मैं हिमांशी कश्यप आपके साथ, आप देख रहे हैं Janta Ki Awaz. Baba ramdev और patanjali आयुर्वेद लिमिटेड में एमडी बालकृष्ण आचार्य ने जनता से माफी मांगने का प्रस्ताव दिया। भ्रामक विज्ञापन देने के मामले में baba ramdev ने सार्वजनिक माफी मांगने की बात कही। कोर्ट ने कहा कि एक हफ्ते में baba ramdev और आचार्य बालकृष्ण अपनी गलती सुधारने के लिए कदम उठाए। इससे पहले कोर्ट में सुनवाई के दौरान baba ramdev ने कहा था कि जो भी हमसे भूल हुई उसके लिए हम बिना शर्त माफी मांगते हैं। इस पर जस्टिस कोहली ने कहा कि जो भी आप प्रचार कर रहे हैं उसके बारे में क्या सोचा है। हमारे देश में तमाम पद्धतियां हैं, लेकिन दूसरी दवाइयां खराब है, ये क्यों? इस पर Ramdev ने कहा कि हम अदालत से क्षमा मांगते हैं। हमने 5000 रिसर्च किए और आयुर्वेद को एविडेंस बेस्ड तौर पर प्रस्तुत किया। Supreme court में सुनवाई के दौरान Ramdev ने दोबारा कहा कि हम माफी मांग रहे हैं और भविष्य में 100% इसका ख्याल रखेंगे और दोबारा इस गलती को नहीं दोहराया जाएगा। इस पर अदालत ने कहा कि 23 अप्रैल को मामले की सुनवाई करेंगे और फिर से दोनों को पेश होना होगा। खास बात यह है कि इससे पहले baba ramdev दो बार माफी मांग चुके हैं, यानी इस बार तीसरी माफी थी, लेकिन अदालत ने उन्हें स्वीकार करने से इनकार कर दिया। बीते सप्ताह हुई सुनवाई के दौरान अदालत ने योग गुरु के साथ-साथ उत्तराखंड सरकार को भी जमकर फटकार लगाई थी। दोस्तों, दरअसल Ramdev ने अपने करियर की शुरुआत योग गुरु के रूप में की थी, लेकिन बाद में उन्होंने patanjali ब्रांड नेम से व्यापार शुरू कर दिया। आयुर्वेदिक उत्पादों को बनाने और बेचने वाली इस कंपनी ने baba ramdev को अरबपतियों की लिस्ट में ला खड़ा किया। Baba ramdev और उनके सहयोगी आचार्य बालकृष्ण ने एक बड़ा साम्राज्य स्थापित कर लिया और उन्हें चुनौती देने वाला कोई नहीं है, या कम से कम अब तक कोई नहीं था।
उनके आयुर्वेदिक उत्पादों का जबरदस्त प्रचार प्रसार हुआ और मीडिया का एक बड़ा तबका उनका गुणगान करने लगा। बाबा और आचार्य की शैक्षणिक योग्यता के बारे में हम ज्यादा नहीं जानते। इस समय देश में कई आयुर्वेदिक कॉलेज है, मगर इन दोनों के पास शायद आयुर्वेद की कोई डिग्री नहीं है। पड़ताल से बचने के लिए Ramdev ने देशभक्ति का लबादा ओढ़ लिया और यह कहते रहे कि वे बहुराष्ट्रीय कंपनियों से मुकाबला कर रहे हैं। असली खेल शुरू हुआ कोविड 19 महामारी के दौरान। एक और सरकार ने पुणे स्थित भारत बायोटेक को कोवैक्सीन का विकास और उत्पाद करने हेतु भारी आर्थिक मदद उपलब्ध करवाई। वहीं Baba Ramdev ने यह दावा किया कि उनकी कंपनी ने कोविड 19 के इलाज और उससे बचाव के लिए एक दवाई विकसित की है, जिसका नाम है कोरोनिल। यह भी बताया गया कि कोरोनिल को विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO का अनुमोदन प्राप्त है। जब आयुष मंत्रालय ने इस दावे को चुनौती दी तो patanjali की ओर से यह कहा गया कि कोरोनिल WHO के मार्ग निर्देशों के अनुरूप है। आयुष मंत्रालय ने कोरोनिल के बारे में दावों को सत्यापित करने से इनकार कर दिया। इसके बावजूद भी कोरोनिल के कॉम्बो पैक को बड़ी धूमधाम से मोदी सरकार के दो कैबिनेट मंत्रियों डॉक्टर हर्षवर्धन और नितिन गडकरी Ramdev के साथ इसको जारी किया, इसका प्रचार किया, बकायदा पिक्चर भी ली साथ में। हर्षवर्धन स्वयं एलोपैथिक डॉक्टर है। बाबा ने दावा किया कि कोरोनिल का परीक्षण मामूली से लेकर मध्यम श्रेणी के कोविड संक्रमण से पीड़ित लोगों पर किया गया और कोरोनिल का सेवन करने के कुछ ही दिनों के भीतर उनका कोविड टेस्ट नेगेटिव हो गया। आधुनिक चिकित्सा विज्ञान में किसी भी नई दवा को सामान्य उपयोग के लिए जारी करने से पहले उसका जैव रासायनिक विश्लेषण किया जाता है, यानी पशुओं पर उसका परीक्षण किया जाता है और फिर समुचित आकार के नमूनों पर उसकी डबल ब्लाइंड ट्रायल की जाती है। कोरोनिल के मामले में इनमें से कुछ भी नहीं किया गया। अपने बिजनेस की सफलता से गदगद Baba Ramdev ने गोदी मीडिया की प्रशंसा को कबूला। इससे एक कदम आगे बढ़कर उन्होंने एलोपैथी को एक बेवकूफनामा विज्ञान बताना शुरू कर दिया। इससे व्यथित होकर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन आईएमए ने Ramdev के खिलाफ प्रकरण दायर किया, जिसकी सुनवाई हाल में हुई। Ramdev ने अदालत में आधुनिक चिकित्सा विज्ञान का अपमान करने के लिए आईएमए से क्षमा याचना की। दोस्तों, Baba Ramdev ने जब भ्रष्टाचार के खिलाफ भूख हड़ताल की थी, तब उन्होंने यह दावा किया था कि योग के कारण उनका शरीर इतना मजबूत हो गया कि वे लंबे समय तक बिना भोजन के रह सकते हैं।
मगर उपवास प्रारंभ करने के कुछ ही दिनों के बाद उनकी हालत इतनी खराब हो गई कि उन्हें एक एलोपैथिक हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। इसी तरह करीब एक वर्ष पहले जब आचार्य बालकृष्ण बीमार पड़े तो वे एक एलोपैथिक हॉस्पिटल के आईसीयू में भर्ती हो गए। उच्चतम न्यायालय की चेतावनियों के बाद भी बाबा की कंपनी भ्रामक विज्ञापन जारी करती रही। अदालत ने उन्हें बुलाया और बाबा नहीं गए, अदालत की अवमानना की। अब अदालत ने उन्हें बुलाया तो बाबा ने गिड़गिड़ाते हुए माफी मांगी, मगर अदालत ने उनकी माफी मंजूर नहीं की। दोस्तों, अदालत में चल रहे प्रकरण का नतीजा चाहे जो हो, सवाल ये है देसी चिकित्सा पद्धतियों और आस्था पर आधारित ज्ञान के आधार पर कोई भला किस तरह आधुनिक चिकित्सा पद्धति का मखौल बना सकता है। हर बाबा अपनी तरह से रोगों का इलाज करता है। चिकित्सा प्रणालियों के प्रोटोकॉल में लगातार सुधार इसलिए होता रहता है क्योंकि उसकी समीक्षा करने का अधिकार सभी को होता है। इसके विपरीत Ramdev बाबा जैसे लोग अपने दैवीय दर्जे का लाभ उठाते हुए मनमाने दावे करते हैं और उन्हें ना तो कोई चुनौती देता है और ना ही कोई उनकी आलोचना करता है। बाबा ने यह दावा भी किया था कि वे कैंसर और एड्स का इलाज भी कर सकते हैं। वे तो समलैंगिकता को भी एक रोग मानते हैं और उनका दावा है कि वे इलाज से उसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, अब तक उन्हें सत्ता का संरक्षण प्राप्त था और इसी के चलते वे इतने अहंकारी हो गए कि वे एलोपैथी का मजाक बनाते थे और अपनी प्रणाली को सर्वश्रेष्ठ बताते थे। Supreme court ने चिकित्सा की दुनिया में बाबाओं की मनमानी को रोकने का जो प्रयास किया है वह बेहद ही सराहनीय है। आपकी इस मुद्दे पर क्या राय है हमें कमेंट कर जरूर बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए जनता की आवाज़। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर पहली बार Janta Ki Awaz News Channel को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और घंटी जरूर बजाएं, चैनल की भी और सरकार की भी। आज की नेशनल मीडिया के मुकाबले में जनता का साथ दीजिए और उसकी ताकत बनिए, जनता की आवाज बनिए और हो सके तो इसके लिए चैनल को ज्वाइन भी करें।